अटकलें हैं कि कमलनाथ अपने बेटे नकुलनाथ के साथ बीजेपी में शामिल हो सकते हैं। पूरी जिंदगी congress के संकट मोचक रहे कमलनाथ का उम्र के इस पड़ाव में congress को छोड़ना खुद congress के लिए हैरान करने वाला है। एक वो दौर भी था जब इंदिरा गांधी उन्हें अपना तीसरा बेटा कहती थी। इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि गांधी परिवार से तीन पीढ़ी से जुड़े कमलनाथ और उनके बेटे के पास कितनी संपत्ति है। अगर आप भी ये जानना चाहते हैं तो बने रहें मेरे साथ। नमस्ते, मैं हूं सुनैना सिंह, आप देख रहे हैं न्यूज नेशन। कमलनाथ और उनके बेटे के पास करोड़ों की संपत्ति है। मध्य प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री कमलनाथ की नेटवर्थ एक सौ चौंतीस करोड़ रुपए है। हालांकि कमलनाथ के ऊपर छह करोड़ से ज्यादा का कर्ज है। कमलनाथ के पास इकतालीस करोड़ रुपए की चल संपत्ति है। congress नेता ने शेयर बाजार में पांच करोड़ रुपए का निवेश किया हुआ है और आठ करोड़ का बीमा भी कराया है। वही बात करें कमलनाथ के बेटे नकुलनाथ की, तो वो अपने पिता से भी ज्यादा अमीर हैं। नकुलनाथ के पास करीब पांच सौ अट्ठानवे करोड़ की संपत्ति है। नकुलनाथ ने कई कंपनियों के शेयर खरीद रखे हैं। साथ ही उन्होंने कई बॉन्ड और डिबेंचर में भी पैसा इन्वेस्ट किया है। नकुल ने शेयर बाजार में करीब छह करोड़ रुपए का निवेश किया है। रिलायंस इंडस्ट्री से लेकर येस बैंक समेत कई कंपनियों के शेयरों में इन्होंने बड़ा निवेश किया है। नकुल ने कई फंड में भी निवेश कर रखा है। नकुलनाथ के पास आर बी आई की सावरेन गोल्ड बॉन्ड योजना के दस लाख रुपए के बॉन्ड हैं। नकुलनाथ के ऊपर अट्ठाईस लाख रुपए का कर्ज भी है। नकुलनाथ ने बोस्टन के एक कॉलेज से बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन में एजुकेशन की डिग्री हासिल की है। अमीरी के मामले में नकुलनाथ की पत्नी भी उनसे पीछे नहीं है। कमलनाथ की बहू और नकुलनाथ की पत्नी प्रियानाथ के पास ग्यारह बैंक अकाउंट है। इन ग्यारह बैंक अकाउंट में आठ करोड़ साठ लाख रुपए से ज्यादा जमा है। इसमें सबसे ज्यादा पैसा दुबई के एक बैंक में जमा है, जिसमें आठ करोड़ तीस लाख रुपए जमा है। इसके अलावा उनके पी पी एफ अकाउंट में उनतीस लाख रुपए और एल आई सी में दो लाख रुपए जमा है। प्रियानाथ के पास सत्तर लाख रुपए की दूसरी बीमा योजनाएं भी हैं। गोल्ड की बात करें तो उनके पास एक करोड़ छत्तीस लाख रुपए का गोल्ड और सिल्वर है। congress से इस्तीफा देने के बाद कमलनाथ नकुलनाथ के साथ सत्रह फरवरी से दिल्ली में मौजूद हैं, जहां वो बीजेपी आला कमान के साथ मीटिंग कर सकते हैं और फिर आधिकारिक तौर पर बीजेपी का दामन थाम सकते हैं। हालांकि कमलनाथ या नकुलनाथ की ओर से बीजेपी में शामिल होने को लेकर अभी कोई प्रतिक्रिया नहीं आई है। congress भी खुलकर कुछ नहीं बोल रही है। आपको हमारी ये खबर कैसी लगी हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। लेकिन चलते चलते एक जरूरी बात, आपको हमारे चैनल पर एक ज्वाइन बटन दिख रहा होगा, जिस पर क्लिक करके आप हमारी पेड मेंबरशिप ले सकते हैं। ज्यादा जानकारी आपको बटन पर क्लिक करके मिल जाएगी। तो देश और दुनिया की तमाम खबरों को जानने के लिए बने रहें न्यूज नेशन के साथ। नमस्ते।